नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, मायावती जी की चर्चा यूं तो टीवी मीडिया में नहीं होती है। मायावती जी पर टीवी मीडिया ने कभी डिबेट नहीं किया और शायद ही मायावती जी की रणनीति पर कोई हल्ला बोल या फिर ललकार या फिर कहें कि दंगल, ऐसा कभी नहीं किया किसी ने। दोस्तों, इस समय मायावती जी सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं। पिछले पाँच दिनों में मायावती जी ने ग्यारह ट्वीट्स किए हैं। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल सही सुन रहे हैं आप। पिछले पाँच दिनों में मायावती जी ने पाँच दिन में ग्यारह ट्वीट्स किए हैं और ग्यारह, दस से ग्यारह मुद्दों को उठाया है। इसमें सरकार को भी घेरा है, बुनियादी मुद्दों को उठाया है, गरीबी, बेरोजगारी, महंगाई खत्म करने की बात कही है, समाजवादी पार्टी के पीडीए पर सवाल खड़े किया है, दिल्ली के ओल्ड राजेंद्र नगर में जिस तरीके से यूपीएससी के छात्रों की जान गई है उसको लेकर भी सवाल खड़े किया है, जो मानसून सत्र उत्तर प्रदेश विधानसभा में शुरू हुआ है उसको लेकर भी आ, सवाल खड़े किए हैं और केंद्रीय जो बजट आया है उसको लेकर भी मायावती जी ने तीखी प्रतिक्रिया दी है। नीट यूजी मेडिकल परीक्षा की जो पुरानी व्यवस्था है उसको लेकर मायावती जी ने ट्वीट किया है। तो दोस्तों, ये एक बहुत बड़ा बदलाव है। बसपा सुप्रीमो में कहा जा रहा है ये एक बहुत क्रांतिकारी बदलाव है और वो मायावती जी जो अक्सर सोशल मीडिया से थोड़ा दूरी बनाती थीं, अब वो सोशल मीडिया फ्रेंडली हो रही हैं। जी हाँ दोस्तों, और अगर मायावती जी ऐसे ही सोशल मीडिया फ्रेंडली रहीं तो यकीन मानिए जो पार्टी का मकसद है, जो मायावती जी का मकसद है, उसमें वो ज़रूर कामयाब हो सकती हैं, क्योंकि उनके पास अपना अच्छा खासा जो वोट है, जनाधार है, उनके पास मौजूद है। इस बीच मायावती जी ने केरल राज्य के वायनाड में ज़बरदस्त बारिश की वजह से जो भूस्खलन हुआ है, जान माल का नुकसान हुआ है, उसको लेकर भी चिंता जाहिर की है और कहा है कि भैया ये बहुत दुखद है। सभी पीड़ित परिवारों के प्रति उनकी गहरी संवेदना और केंद्र और राज्य सरकार से उन्हें हर प्रकार की मदद तत्काल उपलब्ध कराने की अपील है। पड़ोसी राज्य भी अगर मदद को आगे आएँ तो बेहतर होगा। तो केंद्र सरकार से, सभी राज्य सरकारों से, पड़ोसी राज्य सरकारों से कहा है कि केरल में जो कुछ हुआ है, क्योंकि दोस्तों वहाँ पर बारिश के कारण जो हालात हैं बेहद ख़राब हो गए हैं, कई लोग वहाँ पर बेघर हो गए हैं, कई लोगों के शव वहाँ बरामद किए जा रहे हैं और बहुत ज़्यादा वहाँ नुकसान हुआ है। तो इसको लेकर मायावती जी ने चिंता जाहिर की है। दोस्तों, पिछले दिनों आपने देखा कि मायावती जी ने गठबंधन कर लिया। लोग कह रहे थे कि मायावती जी गठबंधन नहीं करेंगी और उन्होंने गठबंधन करके ये साबित कर दिया कि आने वाले जो चुनाव हैं, चाहे वो महाराष्ट्र में हो या झारखंड में हो, इन जगहों पर भी गठबंधन के संकेत मिलने शुरू हो गए हैं। वहीं दोस्तों, जो आकाश आनंद हैं वो हरियाणा में इस समय हैं और मायावती जी लगातार अन्य राज्यों के संगठन की समीक्षा बैठक कर रही हैं, निर्देश दे रही हैं। इस बीच बड़ी खबर यह है कि जो उत्तर प्रदेश में 10 सीटों पर उपचुनाव होने जा रहा है, उसके प्रत्याशियों को लेकर ज़बरदस्त तरीके से काम शुरू हो गया है। कहा जा रहा है कि एक एक सीट को लेकर पांच-पांच लोगों के बायोडेटा पहुंचने शुरू हो गए हैं। और उत्तर प्रदेश में दोस्तों इस बार बसपा को अच्छा प्रदर्शन करने की उम्मीद है। और उत्तर प्रदेश की 10 सीटों पर जिस तरीके से बीएसपी चुनाव लड़ने जा रही है, शायद ही ऐसा हुआ हो कि इतनी मजबूती से बसपा कभी उपचुनाव लड़ी हो। लेकिन ये क्रांतिकारी बदलाव है बसपा में दोस्तों, ये बड़ा क्रांतिकारी बदलाव है। सोशल मीडिया पर मायावती जी का यूं अचानक एक्टिव हो जाना, गठबंधन कर लेना, आकाश आनंद को फिर से बहाल कर देना और उपचुनावों में जैसे कि विधानसभा चुनाव हो, लोकसभा चुनाव हो, उस तरीके से एक्टिव हो जाना, ये दोस्तों क्रांतिकारी बदलाव माना जा रहा है। और देखिए, बहुत सारी धारणाएं जो हैं वो मायावती जी ने लोगों की तोड़ दी हैं। बहुत सारी धारणाएं, बीजेपी की बी टीम वाली धारणा तोड़ दी, गठबंधन नहीं करती हैं, किसी को फायदा पहुंचाती हैं इसलिए गठबंधन नहीं करती हैं, ये धारणा भी तोड़ दी। हरियाणा में तो हालत ख़राब है भारतीय जनता पार्टी की दोस्तों। जिस तरीके से इनेलो बसपा ने गठबंधन किया, उससे तो जो विरोधी पार्टियां हैं खासतौर से उनकी हालत ख़राब हो गई है। और जो ग्राउंड सर्वेज आ रहे हैं वो भी इनेलो बसपा के पक्ष में आ रहे हैं। इन दोनों का जो गठजोड़ है दोस्तों वो बहुत मारक है और कहा जा रहा है कि यही गठजोड़ आने वाले चुनावों में सबसे मजबूत कड़ी बनकर उभरेगा। क्योंकि देखिए बहुत कम दिन बचा है, अक्टूबर में अक्टूबर में ही विधानसभा का चुनाव है, उसके बाद महाराष्ट्र में नवंबर में चुनाव है और उपचुनाव कभी भी हो सकता है। अभी तारीखों का ऐलान उत्तर प्रदेश के उपचुनाव को लेकर नहीं हुआ है, लेकिन दोस्तों कभी भी कभी भी इसको लेकर एक ऐलान हो सकता है। उधर बिहार को लेकर खबर यह है कि तमाम जो बसपा के नेता हैं वो एक्टिव हो चले हैं। बिहार में आपको बताऊं तो 2025 में 2025 में विधानसभा का चुनाव है। ऐलान हुआ है कि हम सभी सीटों पर चुनाव लड़ेंगे, लेकिन बहुत सारी पार्टियां अभी से बसपा के साथ गठबंधन करने के लिए बेताब हैं। जैसे AIMIM चाहती है कि बिहार में बसपा के साथ उसका गठबंधन हो। दोस्तों AIMIM तो अभी से ही जय भीम जय भीम के नारे लगाती है। ओवैसी साहब को आप जानते हैं, हमेशा बहन जी की वो तारीफ़ करते रहे हैं। वो तो खुद कहते हैं कि बहन जी भैया राष्ट्रीय नेता हैं, बड़ी नेता हैं, सम्मानित नेता हैं और बहन जी जिस विचारधारा को लेकर चल रही हैं हम भी उसी विचारधारा को मानने वाले लोग हैं, तो हमें बहन जी के साथ जाने में कोई भी दिक्कत, कोई हिचकिचाहट नहीं है। तो ऐसा माना जा रहा है कि जब 2025 में बिहार में विधानसभा का चुनाव होगा तो एआईएमआईएम और बसपा फिर से चुनाव लड़ेंगे, साथ में लड़ेंगे, क्योंकि 2020 के चुनाव में दोनों साथ-साथ लड़े थे। नतीजा ये हुआ था कि बसपा ने वहां पर एक सीट पर जीत हासिल कर ली थी। दोस्तों, आपको बताऊं तो बसपा एक राष्ट्रीय पार्टी है, उसे राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा 20-25 साल पहले ही मिल गया था। अब यहाँ चुनौती उसके सामने ये है कि अगर वो आने वाले चुनाव में प्रदर्शन सही तरीके से नहीं करती है तो उसका राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा छिन सकता है। अभी इलेक्शन कमीशन की बैठक जो है वो नहीं हुई है, समीक्षा बैठक, और कहा जा रहा है कि जब समीक्षा बैठक होगी तो उसमें इस बात को लेकर मंथन किया जाएगा कि जो जो पार्टियां दायरे में नहीं आती हैं, अपना परफॉर्मेंस शर्तें नहीं पूरा कर रही हैं, उनका जो राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा है वो जा सकता है। वैसे अभी भी बसपा 4 राज्यों में राज्य पार्टी का दर्जा रखती है और उपचुनावों में खासतौर से उसे बेहतर प्रदर्शन करना होगा। वोट परसेंटेज जो है वो बसपा का गिरा है और इसे बढ़ाना पड़ेगा। इसीलिए बसपा, आपने देखा होगा कि पूरे देश में चुनाव लड़ रही थी, पूरे देश में पूरे देश में लोकसभा चुनाव में प्रत्याशियों का उन्होंने ऐलान किया था, इसीलिए कि भैया कम से कम जो तमगा मिला हुआ है, राष्ट्रीय पार्टी का जो दर्जा मिला हुआ है वो बना रहे। और उपचुनाव में जिस तरीके से एक्टिव हुई हैं बसपा सुप्रीमो, जिस तरीके से बैठक हो रही है, समीक्षा बैठक हो रही है, प्रत्याशियों के नामों पर मंथन हो रहा है, उससे भी कहीं ना कहीं अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि इस बार उपचुनाव में बसपा कुछ खास करेगी, बहुत खास करेगी दोस्तों, क्योंकि जो 10 सीटें हैं वो दलित, जाट, मुस्लिम बाहुल इलाके हैं और ये जो 10 सीटें हैं उत्तर प्रदेश में अलग-अलग इलाकों में बिखरी हुई सीटें हैं, तो इसमें भी बसपा को कहीं ना कहीं एक मदद मिल सकती है। तो दोस्तों, मायावती जी की एक्टिविटी को लेकर जो सवाल खड़े कर रहे थे, उनका जो मुंह है वो बंद हो गया है और जो लोग बीजेपी का बी टीम का आरोप लगा रहे थे, कहीं ना कहीं उनको मुंह की खानी पड़ रही है। मायावती जी अपनी सक्रियता से अब एक बार फिर से सुर्खियों में है। बहरहाल दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। और आपको क्या लगता है कि आप एसपी सुप्रीमो उपचुनाव में अगर अपने कैंडिडेट उतारती हैं तो उनको कितना फ़ायदा मिलेगा, इसको लेकर आप लोग भी अपनी प्रतिक्रिया दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।